दिया है। प्रणव चैंपियन का हथियारों के साथ डांस करने का वीडियो वायरल हो गया था। तो तमंचा डांस कर सस्पेंड हुए बीजेपी विधायक पर बड़ी कार्रवाई हुई है। अब उन्हें विधायक साहब को पार्टी से ही बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। और ये जरूरी इस लिहाज से था क्योंकि बीजेपी के सामने जब से इस वीडियो को लेकर, कुंवर प्रणव सिंह चैंपियन को लेकर सवाल जवाब किया जा रहा था, तो ये एक प्रतिष्ठा का प्रश्न बन गया था। और पहले भी कई तरह की शिकायतें रही हैं प्रणव चैंपियन को लेकर, कई तरह के विवादित बयान उनके सामने आए हैं। एक दबंग के तौर पर तो पहले से ही उनकी रुड़की में पहचान थी, लेकिन इस तरह की हरकत सामने आना लगातार बीजेपी की साख पर बट्टा लगा रही थी। हमारे साथ हमारे सहयोगी अमिताभ जुड़ रहे हैं। अमिताभ, लगातार जब से ये वीडियो आया था उनका, तो बीजेपी के विधायक इस तरह के हैं, इस चीज को कैश करने की कोशिश विरोधी कर रहे थे और ये बड़ा अटेम्प्ट लिया है, बड़ा कदम उठाकर बीजेपी ने साफ कर दिया है। प्रधानमंत्री मोदी कह चुके हैं पहले भी कि अगर आप इस तरह की बातों में उलझेंगे तो आपके लिए पार्टी में कोई जगह नहीं है।
बिल्कुल, दो चीजें साफ हैं। प्रणव चैंपियन को पार्टी से छह साल के लिए निकालकर ये संदेश दे दिया गया है देश भर के कार्यकर्ताओं को कि दबंगई या किसी भी तरह की गलती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अगर आप पब्लिक अगर आप पब्लिक सर्वेंट हो तो जनता के बीच आपकी कोई भी हरकत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। ये सबसे पहली बात। दूसरी बात मैं आपको बता दूं, ये संदेश देना कि प्रणव चैंपियन के जवाब से वो संतुष्ट नहीं थे। जिस तरह से अपने हथियारों के साथ उन्होंने नुमाइश की थी और छह महीने से पार्टी से निलंबित भी थे इन्हीं इन्हीं अपने चक्कर इन्हीं हथियारों के प्रदर्शन के कारण, तो ये उनके खिलाफ काफी लंबे अरसे से नाराजगी थी आला कमान को। लेकिन इस बार उनको जवाब देने का मौका देकर उन पार्टी ने ये फैसला लिया है। तो जाहिर तौर पर देश भर में उन तमाम नेताओं को और उन तमाम कार्यकर्ताओं को संदेश है कि सड़क पर और पब्लिक फिगर है आप, तो ऐसी दबंगई बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा आला कमान।
शुक्रिया अमिताभ। और आज Kulbhushan Jadhav पर शाम को फैसला आने वाला है और उससे पहले ही pakistan ने दिखावा करते हुए मुंबई हमलों के मास्टरमाइंड आतंकी Hafiz Saeed को लाहौर से गिरफ्तार कर लिया है। हाफिज को टेरर फंडिंग के मामले में गिरफ्तार किया गया है, लेकिन ये pakistan का दिखावा इसलिए दिखता है क्योंकि Imran Khan अमेरिका के दौरे पर जाने वाले हैं। तो क्या अमेरिका को दिखाने के लिए Imran Khan की सरकार ने आतंकी Hafiz Saeed के खिलाफ यह कदम उठाया है?
छब्बीस नवंबर दो हज़ार ग्यारह को मुंबई को दहलाने वाले मास्टरमाइंड Hafiz Saeed को pakistan में गिरफ्तार कर लिया गया है। इस पूरे मामले को करीब से देखने वाले हमारे साथ वकील उज्ज्वल निकम जी हैं। सर, इस पूरे मामले में अजमल कसाब को तो आपने फांसी तक पहुंचा दिया, मास्टरमाइंड को pakistan ने अरेस्ट किया है, कैसे देखते हैं?
देखिए, Hafiz Saeed एक ऐसा सरगना है जिसकी pakistan कब से भलावन कर रहा है। मैं दो हज़ार आठ से देख रहा हूं कि pakistan सरकार ने ऐसी कोई कोशिश छोड़ी नहीं कि जिसके आधार पर वो hafiz saeed को एक भला बुरा अच्छा इंसान कह रहे हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि आज hafiz saeed की अरेस्ट ये pakistan की सोची हुई एक साजिश है, क्योंकि pakistan के प्राइम मिनिस्टर Imran Khan जी कल जा रहे हैं अमेरिका पे, और Imran Khan अमेरिका जा रहे हैं और आज उसे hafiz saeed को अरेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि pakistan आज इस स्थिति में है कि फाइनेंशियल क्राइसिस है और इसलिए अमेरिका से कुछ प्राप्त करने के लिए और hafiz saeed को उन्होंने अरेस्ट का एक ढोंग किया है, ऐसा मेरा एक आरोप उन पर है। दूसरी बात, हमने ये ध्यान में रखना चाहिए कि छब्बीस ग्यारह के आतंकी हमले में hafiz saeed का किस प्रकार हिस्सा था, इसके बारे में हमने कई पुख्ता सबूत pakistan के, डेविड हेडली की गवाही थी, फिर भी pakistan ने उसे नजरअंदाज किया। इसका मतलब है pakistan उसको बचा रहा।
बिहार में आर एस एस और उनसे जुड़ी तमाम संगठनों की जासूसी करने का सनसनीखेज मामला सामने आया। बिहार सरकार ने खुफिया विभाग को पत्र लिखकर संस्थाओं से जुड़ी तमाम गतिविधियों की जानकारी मांगी। आर एस एस और उसके सहयोगी संगठनों पर बिहार सरकार की निगरानी करने के निर्देश के बाद बिहार की राजनीति में खलबली मच गई है।
मुझे ये लगता है कि जितने भी दल नेता संघ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, उतना ही वो अंधेरे से प्रकाश की ओर, अज्ञान से ज्ञान की ओर और असत्य से सत्य की ओर जाएंगे। इसलिए सब दलों को मैं भारत में और विश्व में निवेदन करूंगा, they must try to know R S S deeply.
और इधर सुप्रीम कोर्ट ने कर्नाटक के बागी विधायकों पर फैसला देते हुए कहा कि स्पीकर को फैसला लेने का अधिकार है। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि विधायकों का इस्तीफा स्वीकार किया जाना चाहिए। कोर्ट ने साफ किया कि स्पीकर अपने हिसाब से फैसला ले सकते हैं। कोर्ट ने यह भी कहा कि विधायकों पर विश्वासमत के लिए दबाव नहीं डाला जा सकता।
ट्रस्ट वोट कल है। कोर्ट ने दोनों साइड की दलीलें सुन के ये फैसला किया कि पहली बात तो पंद्रह एम एल ए, दस ओरिजिनल, पांच और, पूरे पंद्रह को कोई कंपल्शन नहीं है कि कल वो सदन में जाएं या ना जाएं। तो जो व्हिप इशू किया है कांग्रेस पार्टी ने कि ये पंद्रह भी असेंबली में जाएं और ट्रस्ट वोट के हक में वोट करें या जे डी एस के जो पंद्रह पंद्रह में से हैं, तो ट्रस्ट वोट में जाना या कंपल्शन के एक वोट करना, सुप्रीम कोर्ट ने हमें ये रिलीफ दी है कि हम जाएं या ना जाएं हमारी मर्जी है। तो अगर ये पंद्रह एम एल ए कल वहाँ नहीं जाएंगे तो आपके सामने है ट्रस्ट वोट में कि <clears throat> उस नंबरों पे क्या पोजीशन है।
तो स्पीकर को कोर्ट निर्देश नहीं दे सकता है, सुप्रीम कोर्ट ने साफ कह दिया। इस्तीफे पर फैसला स्पीकर ही लेंगे, ये भी स्पष्ट तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। और इसको लेकर लगातार अब जो सियासत है वो गरमाई जा रही है और खबर ये आ रही है कि कुमार स्वामी सरकार पर लगातार संकट गहराता जा रहा है। नेपाल से कोसी नदी में पानी छोड़े जाने से बिहार के हालात और बिगड़े, सैलाब में बर्बाद हुए गांव के गांव, अब तक सतहत्तर लोगों की मौत।